नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अनिल कुशवाहा आज आपके लिए पुनः लेकर आए हैं, चर्चा करने वाले हैं। आज जो हमारा एल्गी का नेक्स्ट पार्ट है उसकी चर्चा करने वाले हैं। 23 नंबर क्वेश्चन से कल ये 23 नंबर का जो क्वेश्चन था इसको हमने होमवर्क के लिए आपको दिया था, कई मित्रों ने सही आंसर भी दिए। तो वीडियो शुरू करें उससे पहले रिक्वेस्ट, चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। उसके अलावा हम आपको एक काम का मशवरा दे दें कि आप ये मत समझिएगा या मतलब हल्के में मत लीजिएगा TGT PGT में आप 6 से 7 घंटे डेली पढ़ते रहिएगा। हम आपसे बता दें कि इसमें कंपटीटर ज़्यादा है और मेरिट इसकी हरदम हाई जाती है साइंस की अपेक्षा। साइंस के जो कैंडिडेट्स होते हैं वो कुछ मैथ में चले जाते हैं और कुछ साइंस में चले जाते हैं, और इसमें जूलॉजी से जो एमएससी करता है उस वो भी यही है और जो बॉटनी से एमएससी करता है वो भी यही है। तो इसमें नंबर ऑफ कैंडिडेट्स की भीड़ ज़्यादा है, तैयारी करने वाले ज़्यादा हैं और जो मेरिट है इसकी हरदम ज़्यादा जाएगी। और जो टीजीटी की मेरिट जाएगी 110 प्लस जाएगी और जो पीजीटी की जाएगी तो 100 प्लस में इंटरव्यू कॉल होगी। तो आप समझ सकते हैं तैयारी कैसी करनी है। तो आप हल्के में मत लीजिएगा और मजाक में भी मत लीजिएगा। अगर आपको चयन आपका सुनिश्चित करना है कि आप चयन लेना चाह रहे हैं तो। उसके अलावा नोट्स के लिए कई मित्र हमें मैसेज और फ़ोन और, और करते हैं, तो हम आपको फिर बता दें कि नोट्स के लिए आप हमारे टेलीग्राम के हमारे चैनल हैं, एक है टेलीग्राम डॉक्टर नोट्स बायो, उस पर डिस्कशन होता है और डिस्कशन बहुत ज़रूरी है। आप जो भी टॉपिक पढ़ें अगर उसका डिस्कशन हो जाता है, उससे जितने क्वेश्चन बन सकते हैं अगर वो सब आप सॉल्व कर लेते हैं तो आपका चयन कोई नहीं रोक सकता। जितने भी आईएएस पीसीएस जितने भी तैयारी करते हैं पीसीएस की या आईएएस की, सब डिस्कशन ज़रूर करते हैं। वो उनका अपना फ्रेंड ग्रुप होता है जो डिस्कशन के लिए मंच उपलब्ध कराता है आपस में फ़ोन के द्वारा या बैठ कर आपस में, तो टॉपिक परमानेंट याद हो जाता है। तो हम डिस्कशन मंच भी दे रहे हैं और आपको डिस्कशन मंच के साथ साथ नोट्स दे रहे हैं। वो assistant professor के उस ग्रुप में नोट्स मिल जाएंगे, चाहे वो जूलॉजी बॉटनी हो, आपको TGT BIOLOGY के नोट्स मिल जाएंगे, PGT BIOLOGY के नोट्स मिल जाएंगे, हिंदी में मिलेंगे, इंग्लिश में मिलेंगे, ढेर सारा आपके लिए मैटर है। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा तो वो भी देख लेते हैं, करना क्या है आपको। तो आपको करना ये है कि ये हमारा टेलीग्राम व्हाट्सअप नंबर है, आप इस पे जानकारी ले सकते हैं फर्दर क्वेरी के लिए। और जो हमने मेंबरशिप फ़ीस रखी है दो सौ निन्यानवे रुपये हमारी फ़ीस है। आप इससे जुड़ने के बाद आपको 2 से 3 टेलीग्राम जो हमारे चैनल में जोड़ दिया जाएगा। यहाँ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट नोट्स मिलेंगे, डिस्कशन मंच मिलेगा और आप किसी भी समय हमें चैट से अपनी समस्याओं का निराकरण कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं वीडियो, ये आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, शुरू कर सकते हैं वीडियो। तो हमने क्वेश्चन जो पुटअप किया था Nannandrium of Oedogonium is a. तो देखिए ऊडोगोनियम से तीन क्वेश्चन बनते हैं, तीन क्वेश्चन जो कंपलसरी बनते हैं, ध्यान रखिएगा। TGT PGT का पुराना पेपर, हम ये आपको जो Biology दे रहे हैं, ये नोट्स जो दे रहे हैं या आपको क्वेश्चन उपलब्ध है, इसके अलावा हम जो क्वेश्चन जिस सन में आए हैं वो भी हम आपको बाद में एल्गी के उपलब्ध करा देंगे, वो भी क्वेश्चंस कि किस सन में वहाँ सन लिखे रहेंगे वो भी उपलब्ध करा देंगे, जिससे कंफ्यूज ना हो। तो हम आपको बता दें, इसमें पूछते हैं, एक क्वेश्चन आता है माइक्रोएंडोरस और नेक्रोएंडोरस स्टेज किस एल्गी में पाई जाती है। तो माइक्रोएंडोरस और नेक्रोएंडोरस जो स्टेज होती है वो ऊडोगोनियम पाई जाती है, कंठस्थ कर लीजिएगा। TGT PGT LT GIC और प्रोफेसर का बहुत प्यारा क्वेश्चन है जो एग्जामिनर अक्सर रखा रहता है, सबसे उसका फेवरेट क्वेश्चन है। नैनेंड्रियम क्या होता है? तो नैनेंड्रियम की जब बात कर रहा है तो वो ड्वार्फ मेल को हम नैनेंड्रियम कहते हैं, ध्यान रखिएगा। नैनेंड्रस जो होती है वो स्पीसीज होती है और उसमें जो ड्वार्फ मेल बनता है वो नैनेंड्रियम बनता है। और ये नैनेंड्रियम बनता किस पर है? तो ये फीमेल जो फिलामेंट होता है उस फीमेल फिलामेंट पे छोटी एक आ, लगा रहता है फिलामेंट, जिसे हम ड्वार्फ मेल कहते हैं, इसी से गैमीट्स बनते हैं। तो आप समझ गए होंगे। Redness of red sea due to, ये आपके गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज में क्वेश्चन पूछा गया, ये LT GIC में कई बार क्वेश्चन पूछा गया। अगर आप ओल्ड पेपर सॉल्व कर रहे होंगे तो आपको पता होगा। तो इसका सही आंसर क्या है? तो वो है ट्राइकोडेस्मियम इराइथ्रियम। क्या है? ट्राइकोडेस्मियम इराइथ्रियम। इसको रट लीजिएगा, ये जीएस में भी क्वेश्चन पूछते हैं और ये आपका TGT PGT और गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज के जो एग्जाम होते हैं उनका फेवरेट क्वेश्चन है, assistant professor. तो तीनों में अब आप बात कर लेते हैं red colour present in the sea water, और तो ये तो अभी हमने बता दिया। नेक्स्ट है red algae of the Batrachospermum. तो देखिए जो बॉटकोस्पर्मम है ये रेड एल्गी होती है, मगर इसमें ध्यान रखिएगा रेड पिगमेंट नहीं पाया जाता। तो क्वेश्चन एक बना है कि वो कौन सी रेड एल्गी है जिसमें रेड पिगमेंट या लाल वर्णक नहीं होता है, लाल रंग नहीं होता है, तो वो हम बैटकोस्पर्मम लगाते हैं। बैटकोस्पर्मम से एक कॉमन क्वेश्चन और बनता है कि वो कौन सा रेड एल्गी है जो फ्रेश वाटर में पाया जाता है, तो बैटकोस्पर्मम में। ये पीजीटी में आया हुआ क्वेश्चन है। फ्रेश फ्रेश वाटर में पाया जाने वाला रेड एल्गी कौन है? बैटकोस्पर्मम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कमेंट जरूर करिएगा वीडियो कैसा लग रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following produces non motile gametes. इसमें कह रहा है इन निम्नलिखित में से, यहाँ जो क्वेश्चन हिंदी में हम आपको कन्वर्ट करें, निम्नलिखित में से कौन ऐसा इसमें से सवाल है जिसमें नॉन मोटाइल यानी अचल गैमीट्स बनता है या अचल आ, अभी इंग्लिश इतना हिंदी तो नहीं कन्वर्ट कर सकते। अचल मतलब जो ना चलने वाला गैमीट्स बनता है, इनमें से कौन सा सही है? तो क्लैडोफोरा में चलने वाला गैमीट्स बनता है, यूलोथ्रिक्स में बनता है, और यूलोथ्रिक्स की खास बात होती है इसमें क्वाड्री फ्लैजिलेट, ध्यान रखिएगा जायगोट बनता, क्वेश्चन पूछा क्वाड्री फ्लैजिलेट जायगोट किसमें बनता है? यूलोथ्रिक्स में बनता है। एनाबीना क्या है? ये प्रोकैरियोट्स है और ये उसने गैमीट्स की बात की है जिसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो, और एनाबीना क्या है? ये प्रोकैरियोट्स है, साइनोबैक्टीरिया इसमें लैंगिक जनन नहीं पाया जाता, तो बिल्कुल इसको तो क्रॉस ही कर दो, हम ऑप्शन करेंगे स्पाइरोगैरा। स्पाइरोगैरा क्या है? ये एक ग्रीन एल्गी है, साइनोफाइसी का सद, सॉरी ग्रीन एल्गी है जो क्लोरोफाइसी का सदस्य है, और इसका जो क्लोरोप्लास्ट होता है वो स्पाइरल होता है, इसीलिए इसे स्पाइरोगैरा कहते हैं। तो इसका आंसर हम सी लगाएंगे। Which of the following is larvicidal algae, इनमें से लार्विसाइडल एल्गी कौन सा है? अब लार्विसाइडल एल्गी का मतलब चार उसमें लिखा है विच ऑफ द फॉलोइंग, इनमें से लार्विसाइडल एल्गी कौन सी है? लार्विसाइडल का मतलब हुआ वो एल्गी जो लार्वा को मारती है, मच्छरों के लार्वा को या अन्य जीवों के लार्वा को मारती है, कौन सी एल्गी है? तो हम आपको बता दें एक कॉमन सी बात है और नोट कर लीजिएगा। देखिए हमारे साथ पढ़ने बैठा करिए तो पेन कॉपी लेके बैठिए। तो एक प्रोकैरियोट्स अगर कभी क्वेश्चन पूछ दे कि वो कौन सी साइनोफाइसी एल्गी है या वो प्रो कौन सी प्रोकैरियोट्स एल्गी हैं जो ये काम करती हैं, तो वो है एनाबीना। आपने नाम सुना होगा एनाबीना और आलोसिरा, ये दो एल्गी लार्विसाइडल होती हैं। अब चूंकि यहाँ ना एनाबीना दिया ना लार आ, ना हमें आ, आपका जो नेक्स्ट आलोसिरा दिया है, ना तो ये साइनोफाइसी दिया। अब यहाँ आंसर क्या होगा? तो यहाँ आंसर हम करेंगे सी, क्लमाइडोमोनास। क्या करेंगे? क्लमाइडोमोनास। तो आंसर सी सही करेंगे, क्लमाइडोमोनास। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है और बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन पूछ रहा है हिमाटोक्रोम इज ए, हिमाटोक्रोम एक है। तो हिमाटो से समझ लीजिएगा, हिमाटो जहां शब्द लगाओ, हीम शब्द लगाओ, समझ लो ये आयरन है। आयरन ड्राइव्ड क्रोम मीन्स क्या होता है? रंग, यानी ये आयरन से बना हुआ कलर है। तो यहाँ चूंकि वो पूछ रहा है हिमाटोक्रोम क्या है, non photosynthetic pigment found in algae, ऐसा पिगमेंट या ऐसा वर्णक जो प्रकाश संश्लेषण में भाग नहीं लेता है, ये कह सकते हैं। तो इसी को सही कर देंगे, हिमेटोक्रोम प्रकाश संश्लेषण में भाग नहीं लेता है, तो ऑप्शन इसका ए सही है। तो चूंकि इतनी सी बात इसकी थी तो ये हमने आपको बता दिया, और उसमें कोई डिस्क्रिप्शन लाइक ज़्यादा मैटर है नहीं, जहां डिस्क्रिप्शन की जरूरत है बताएंगे। The red snowball of alpine region are due to the growth of, वो कहता है रेड स्नोबॉल मतलब जो बर्फ में लाल रंग आता है एल्पाइन रीजन में, वो किसके कारण आता है? चार एल्गी दी है, ऑस्लेटोरिया, बैटकोस्पर्मम, सारगासम और ही हिमालोकोकस, तो हम लगा लेंगे हिमालोकोकस के कारण रेड स्नो बाल एल्पाइन रीजन में बनता है, यानी जो होती है वो लाल रंग की हो जाती है, जो बर्फ होती है वो लगभग लाल रंग की हो जाती है, ध्यान रखिएगा। ऑस्लेटोरिया क्या है? ऑस्लेटोरिया से क्वेश्चन बनता है, ध्यान रखिएगा। बैटकोस्पर्म बता चुके हैं। सारगासम क्या है? ये फियोफाइसी का सदस्य है सारगासम, इसकी चर्चा हम आगे करेंगे। तो ऑप्शन इसका ये। इसके अलावा जो रेड स्नो होता है, मतलब लाल बर्फ जो होती है पहाड़ों में, पहाड़ लाल दिखाई देते हैं, अगर हिमाटो हिमालोकोकस ना हो कहीं तब क्या करेंगे? तो क्लमाइडोमोनास निवैलिस लगाएंगे। आंसर क्या लगाएंगे? क्लमाइडोमोनास निवैलिस। और Chlamydomonas nivalis government degree college में पूछा गया है और ये GIC का क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। जो क्लमाइडोमोनास निवैलिस जो ऑप्शन में आया था वो गवर्नमेंट इंटर कॉलेज और डिग्री कॉलेज दोनों में पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा। यहाँ चूंकि जो ऑप्शन है वो हम लगाएंगे टी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नया क्वेश्चन क्या कह रहा है। नया क्वेश्चन कह रहा है plants which are not differentiated roots stem and leaves are grouped under. कहता है वो पौधे जो जड़ तना पत्ती में विभेदित नहीं होते हैं या उन पौधों को हम जड़ तना पत्ती में विभेदित नहीं कर सकते हैं, तो ऐसे पौधों को किस ग्रुप में रखा गया है? तो उनको रखा गया है थैलोफाइटा में। किस में रखा गया है? थैलोफाइटा में ऐसे पौधों को रखा गया है जिसमें लीफ स्टेम रूप नहीं पाई जाती हैं। तो इसमें क्या पाए पढ़ते हैं हम लोग? फंगस को पढ़ते हैं, इसमें पढ़ते हैं एल्गी को पढ़ते हैं और इसमें आ, में भी शायद ब्रायोफाइटा को भी पढ़ते हैं, ध्यान रखिएगा। जिम्नोस्पर्म तो आप सब जानते हैं, नेकेड बीज वाले, यानी जिनमें बीज क्या होते हैं ऐसे ही लटके रहते हैं, फल का भाव होता है। टेरिडोफाइटा आप सब जानते हैं, ये फर्न टेरिडोफाइट्स में आते हैं। स्पर्मोफाइट्स क्या है? स्पर्मोफाइट को दो श्रेणियों में बांटा गया है। स्पर्मोफाइट का मतलब होता है बीज वाले पौधे, एक एंजियोस्पर्म और एक जिम्नोस्पर्म। इसकी चर्चा बाद में कर लेंगे कभी अगर मिलता है वक्त। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है filaments of Ulothrix are. Ulothrix का जो फिलामेंट होता है, फिलामेंट का मतलब जो उसकी प्लांट बॉडी होती है वो कैसी होती है, तो इसकी प्लांट बॉडी कुछ इस तरीके से होती है, ध्यान रखिएगा। ये होल्ड फास्ट होता है और ये इसकी प्लांट बॉडी होती है, ये अनब्रांच्ड होता है, तो ऑप्शन हम बी लगाएंगे। जो यूलोथ्रिक्स होता है अनब्रांच्ड होता है। यूलोथ्रिक्स का कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स क्या है, इसमें क्वाड्रिफ्लैजिलेट जाइगोट्स बनता है। और कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या है, इसमें गर्डिल शेप्ड, ध्यान रखिएगा, इसमें सी के आकार का या गर्डिल शेप्ड क्या पाया जाता है, क्लोरोप्लास्ट। ये क्वेश्चन बना है तो इससे आप ये ध्यान रख सकते हैं। What is the storage product of most algae, कहता है प्राय ज्यादातर एल्गी में, यहाँ मोस्ट शब्द सभी एल्गी की बात नहीं कर रहे, जो ज्यादा एल्गी पाई जाती है, सबसे ज्यादा एल्गी जो पाई जाती है वो क्लोरोफाइसी के सदस्य हैं। किसके? क्लोरोफाइसी, यानी ग्रीन एल्गी सबसे ज्यादा पाई जाती हैं, हरी जो शैवाल है वो सबसे ज्यादा पाई जाती हैं। तो उनमें तो सिंपल सी बात है, ये आपके कॉमन सेंस का क्वेश्चन है, स्टार्च और ऑयल होता है, तो ऑप्शन इसका ये लगाएंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नया क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है। आप कमेंट्स जरूर करिएगा, आपके कमेंट्स का हमें इंतजार रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है the slippery nature of the spirogyra is due to the covering of. तो कहता है ये किससे, स्पाइरोगायरा का जो स्लिपरी नेचर्स होता है वो किससे मतलब ढका रहता है, तो वो म्यूकस से रहता है। किससे रहता है? म्यूकस से। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नया क्वेश्चन क्या बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो बना हुआ वो क्या है, sea lettuce is the common name of. ये पीजीटी में पूछा गया क्वेश्चन है और इस तरह का क्वेश्चन आपके गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज या assistant professor botany जो हायर एजुकेशन का है उसमें कई बार पूछे जा चुके हैं। तो ये किसको बोलते हैं, तो अलवा को बोलते हैं। किसको बोलते हैं? अलवा। अलवा होता कैसा है, तो ये बड़ी चौड़ी पत्ती नुमा संरचना होता है और ये प्रायः समुद्र में पाया जाने वाला एल्गी है या सवाल है, तो अलवा। लेमिनेरिया से क्या होता है, लेमिनेरिया को भी जान लेते हैं। लेमिनेरिया फियोफाइसी का सदस्य है, किसका? ब्राउन एल्गी का सदस्य है। इससे प्रायः आयोडीन निकाली जाती है। क्या निकाली? आयोडीन। बैट्कोस्पर्मम किसका सदस्य है, तो ये रेड एल्गी लाल शैवाल है जिसमें रेड कलर नहीं होता है, फ्रेश वाटर में पाया जाता है। और इससे कार्पोस्पोर से भी क्वेश्चन आता है जो कि हैप्लॉइड होता है। सारगासम क्या है, सारगासम से जो क्वेश्चन बनता है वो क्वेश्चन अक्सर बनता है कि इसका हम अभी क्वेश्चन आपको बताएं। सारगासम सी पूछता है, सारगासम सी में, सारगासो सी में क्या पाया जाता है, तो सारगासम पाया जाता है। तो समझ गए होंगे कि हम क्या कहना चाह रहे थे, सारे आपको दे दिया टेक्निकल जो जरूरत थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, clump formation during sexual reproduction occur. Clump का जो फॉर्मेशन होता है लैंगिक जनन में, तो किसके लैंगिक जनन में क्लम्प का फॉर्मेशन होता है? क्लम्प का मतलब समझते हैं, बीच में संरचना क्लम्प नुमा बन जाए। तो कहता है क्लम्प का निर्माण किसके लैंगिक जनन में होता है, तो यहाँ मुख्यतः दो ऑप्शन उसने दे रखे हैं, क्लमाइडोमोनास और उडोगोनियम। तो क्लम्प का फॉर्मेशन जो प्राय होता है क्लमाइडोमोनास में होता है। क्लमाइडोमोनास का जो करेक्टरिस्टिक फीचर्स होता है, इसमें कपनुमा क्या होता है, बाइफ्लैजिलेट होता है और कपनुमा क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है और इसके नीचे पायरिनोइड्स पाए जाते हैं यहाँ। तो ये क्वेश्चन बनता है और ये जो यूग्लीना के काफी समानता दिखाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिखा देख, देखते हैं क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है which is the rich source of protein. Protein का मुख्य रिच सोर्स क्या है, सबसे ज्यादा किस एल्गी में प्रोटीन पाई जाती है, यहाँ उसका कहने का मतलब ये है। तो रिच सोर्स किस में देखने को मिलता है, नॉस्टॉक। नॉस्टॉक क्या है, एक ब्लू ग्रीन एल्गी है और ये कैसा है, प्रोकैरियोट्स है, इसमें प्रोटीन की मात्रा कम होती है। एनाबीना भी प्रोकैरियोट्स है और ऑसिलेटोरिया भी कैसी है, प्रोकैरियोट्स है। अब बच्चा स्पारुलाना, स्पारुलिना से हाई प्रोटीन्स, हाई, मतलब हाई क्वालिटी प्रोटीन निकाली जाती है जो लोग सप्लीमेंट्री के रूप में यूज करते हैं। हेट्रोसिस्ट आर फाउंड इन, अब हेट्रोसिस्ट से क्वेश्चन बनता है और अक्सर क्वेश्चन बनता है हेट्रोसिस्ट होता क्या है, तो ये, ये कुछ वैज्ञानिकों का मत है कि जो हेट्रोसिस्ट है वो जनन क्रिया में भाग लेता है। कुछ वैज्ञानिक ये कहते हैं कि हेट्रोसिस्ट का जो मुख्य कार्य है वो नाइट्रोजन का फिक्सेशन है और जो ब्लू ग्रीन एल्गी हैं या नील हरित जो शैवाल हैं वो हेट्रोसिस्ट नामक संरचना से ही जो नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं वो करते हैं। तो इसमें उसने कहा है हेट्रोसिस्ट पाया किसमें जाता है, तो जितने भी ब्लू ग्रीन एल्गी हैं मतलब नील हरित शैवाल हैं साइनोफाइसी के हैं, तो उनमें चूंकि यहाँ नॉस्टॉक दिया है तो इसको लगाएंगे। नॉस्टॉक में पाया कहाँ जाता है, तो नॉस्टॉक की जब संरचना हम देखते हैं तो ये नॉर्मल सेल पाई जाती है, नॉर्मल सेल के बीच में इस तरह का हेट्रोसिस्ट पाया जाता है और ये इंटरकैलरी स्टेज में हेट्रोसिस्ट देखने को मिलता है। एक पीजीटी में क्वेश्चन पूछा था और गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज में भी क्वेश्चन आया कि हेट्रोसिस्ट एपिकल कंडीशन में किस में पाया जाता है, यानी अग्रभाग में किसमें पाया जाता है, तो ग्लूट्रेकिया ध्यान रखिए उसमें पाया जाता है। क्वेश्चन बना है इसलिए यहाँ हमने उसको डिस्कस कर दिया। सिस्टोपस शब्द दिया, सिस्टोपस आप सब जानते होंगे ये फंगस है जिसको एल्ब्यूगो कहते हैं, व्हाइट रस्ट ऑफ क्रूसीफर फैलाता है, एस्परजिलस फंगस है और यूलोथ्रिक्स एल्गी है जिसके जड़ चर्चा हम पहले कर चुके हैं, तो ऑप्शन इसका हम ए ही लेकर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नया क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, नया क्वेश्चन हमसे कह रहा है a thick walled spore meant for perennation. तो देखते हैं इसके ऑप्शन पहले चारों देख लें तब, तो इसके चारों ऑप्शन हम देखते हैं क्या कह रहे हैं। कह रहा है द, सॉरी हमें लगता है पुराना क्वेश्चन, तो ये इसके चारों ऑप्शन है, एप्लाइनोस्पोर है, एकाइनीड्स है, हिप्नोस्पोर है और जूस्पोर है। तो इसमें से सही आंसर क्या होगा, तो हम लगा लेंगे हिप्नोस्पोर। आप एक जब इसके स्पोर पढ़ेंगे तो देखेंगे ढेर सारे स्पोर बनते हैं, एकाइनीड्स बनते हैं, एजाइगोस्पोर बनते हैं, प्लेनोस्पोर बनते हैं, हिप्नोस्पोर बनते हैं, तो ढेर सारे स्पोर बनते हैं। Chief source of iodine extraction in Europe is, अब देखिए यहाँ क्वेश्चन बदला है, हम लोगों ने लैमिनेरिया पढ़ा है। अगर आपको क्लासिफिकेशन का ज्ञान नहीं है और आपने सिर्फ किसी चौपतिया से केवल लैमिनेरिया पढ़ लिया, हाँ लैमिनेरिया, और क्लासिफिकेशन का ज्ञान नहीं, तो क्वेश्चन गलत करके जाएंगे। तो लैमिनेरिया किसका सदस्य है, हमने आपको बताया था किसका है, फियोफाइसी का। तो सिंपल सी बात है कि 38 का जो हम ऑप्शन करेंगे वो कौन सा करेंगे, तो आपके स्क्रीन के सामने है। हम क्या करेंगे, तो हम करेंगे फियोफाइसी, ध्यान रखिएगा। रोडोफाइसी से क्या प्राप्त करते हैं, तो रोडोफाइसी की हमने कल बताया था जी थ्री जिलेडियम और इस तरह के फंगस हैं, तो जिनसे हम क्या प्राप्त करते हैं, अगर अगर। तो साइनोबैक्टीरिया तो प्रोकैरियोट्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये प्राय साइनोबैक्टीरियन जो होते हैं नाइट्रोजन फिक्सेशन में भाग लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट जरूर करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, pond silk is common name. बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है, पॉन्ड सिल्क किसे बोलते हैं? तो वो बोलते हैं स्पाइरोगाइरा को हम पॉन्ड सिल्क के नाम से जानते हैं, क्योंकि ये लंबे लंबे धागे और चिकने, चूंकि इन पर म्यूकस की वाल होती है तो चिकने होते हैं और ऐसे प्रतीत होते हैं जैसे बाल बह रहे हों, हल्की हल्की अगर, अ, बह रहा है तो ऐसे लगते हैं जैसे बाल बह रहे हों, हल्का अगर हल्का बिल्कुल पानी चल रहा है तो इसीलिए हम पॉन्ड सिल्क के नाम से इसको जानते हैं। और क्लामाइडोमोनास एनाबीना नॉस्टॉक के बारे में पहले हमने आपको जानकारी दे दी है, वो सेम जानकारी पुनः जरूरी नहीं है आपके लिए उतनी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, fusing gametes in Ulothrix are, जो गैमीट्स होते हैं यूलोथ्रिक्स में जिनका फ्यूजन होता है वो कैसे होते हैं? तो मार्फोलॉजिकली फिजियोलॉजिकली डिफरेंट होते हैं या फिजियोलॉजिकली डिफरेंट होते हैं या मार्फोलॉजिकली डिफरेंट होते हैं। तो 40 का हम लोग सही आंसर क्या करेंगे, ध्यान रखिएगा, तो हम 40 का ऑप्शन करेंगे D, morphologically similar, similar but physiologically different. Next question देख लेते हैं। अब ये वाला जो क्वेश्चन अभी हमने आपको बताया था बिल्कुल वही क्वेश्चन है। बैट्रो, बैट्रोस्पर्मम इज, ये रेड एल्गी है और सब जानते हैं कि रेड एल्गी मोस्टली कैसी होती हैं, मैरीन वाटर होती हैं, समुद्र जल में पाई जाती हैं। यहाँ अक्सर लोग क्वेश्चन गलत कर सकते हैं, मगर बैट्रोस्पर्मम एक ऐसी एल्गी है जो कैसी है, फ्रेश वाटर में पाई जाती है, ध्यान रखिएगा। तो ये ऑप्शन सही होगा, ये रेड एल्गी है, तो ऑप्शन इसका हम लोग ये करेंगे। और ये सी में जो पाई जाती है, इसकी जो जाति हम बीएससी में पढ़ते हैं वो पॉलीसाइफोनिया पढ़ते हैं। ब्लू ग्रीन जो एल्गी होती हैं प्राय जो फ्रेश वाटर में देखने को मिलती हैं। ब्राउन एल्गी जो होती हैं ये प्राय हमें मैरीन दिखाई देती हैं या समुद्री होती हैं। तो ऑप्शन इसका जो करेंगे सी। ये क्वेश्चन अक्सर लोग गलत करके आते हैं और फेवरेट क्वेश्चन है, क्योंकि जो एक्सेप्शनल केस होते हैं वही एग्जामिनर ज्यादा उठाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इन यूलोथ्रिक्स और spirogyra reduction division occur at the, जो यूलोथ्रिक्स और स्पाइरोगायरा में रिडक्शन का मतलब समझते हैं अर्धसूत्री जो विभाजन होता है वो किस स्टेज में होता है? ड्यूरिंग जूस्पोर फॉर्मेशन नहीं, जर्मिनेशन ऑफ जाइगोस्पोर बिल्कुल, जाइगोस्पोर के जर्मिनेशन में क्यों होता है, जब इनके दोनों गैमीट्स मान लेते हैं ये एन है ये एन है तो यहाँ मिल जाते हैं, तो ये टू एन जाइगोट बनता है, इससे बन गया हमारा जाइगोस्पोर। और जाइगोस्पोर कैसा है, डिप्लॉइड है, और पौधा हमारा कैसा है, मान लेते हैं हैप्लॉइड है। ये अगर हैप्लॉइड है तो ये अगर डिप्लॉइड होगा, जर्मिनेट हो जाएगा तो पौधा डिप्लॉइड हो जाएगा, करेक्टर बिगड़ जाएंगे, तो यहाँ क्या होगा, मियोसिस होगा जाइगोस्पोर में, तब ये जर्मिनेट होगा और जर्मिनेट होने के बाद हैप्लॉइड क्या बना देगा हमारा स्पाइरोगायरा या जो प्लांट बॉडी है वो बना देगा। तो ऑप्शन हम इसका बी ही सही करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें, शेयर भी कर दें। आप फ्री ऑफ कास्ट जब वीडियो उपलब्ध हो रहे हैं आपको, तो आप एक शेयर तो जरूर आपका बनता है कि आप शेयर कर सकते हैं। ऑल एल्गी है, सारे एल्गी होते हैं, सारे एल्गी में होता है क्या होता है, तो ध्यान रखिएगा सारे एल्गी में क्लोरोफिल ए कॉमन है और कैरोटीनॉइड कॉमन है, कैरोटीन्स जो है ये दोनों कॉमन है, तो इसका ऑप्शन बी लगाएंगे। Reproductive, reproduction with the help of hormogonia is found in, तो हार्मोगोनिया के द्वारा जो रिप्रोडक्शन पाया जाता है वो किस में पाया जाता है, किसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स है, तो वो प्रायः साइनोबैक्टीरिया का कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स है। खासकर जब आप, आ, आप पढ़ेंगे ऑसिलेटोरिया, तो ऑसिलेटोरिया में कुछ कोशिकाएं क्या होती हैं, इस तरीके से मुड़ जाती हैं, ये ऐसे यहाँ और यहाँ ज-, जमाव हो जाता है पदार्थों का, जिससे ये वाला भाग जो होता है ऑसिलेटोरिया का टूट कर अलग हो जाता है, इसे हार्मोगोनिया कहते हैं। हार्मोगोनिया, अ, मतलब वृद्धि करता है और एक नए ऑसिलेटोरिया को जन्म देता है। तो ये किसमें आता है, साइनोबैक्टीरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Spirogyra resembles Rhizopus in having stored food, cellulose cell wall, single, uh, nucleus in each cell या सिंगल सेल गैमेटेंजिया, तो ऑप्शन डी लगाएंगे, सिंगल सेल गैमेटेंजिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है Vaucheria belong to the, Vaucheria से खूब क्वेश्चन बनते हैं और एक इसमें बनता है सिंजूस्पोर। बाउचेरिया का फेवरेट क्वेश्चन है TGT PGT का, सिंजूस्पोर फाउंड इन। सिंजूस्पोर किसमें पाए जाते हैं, तो बाउचेरिया में पाए जाते हैं और वो उसकी कंडीशन जो होती है वो कुछ इस तरीके से होती है, ये ध्यान रखिएगा, ये ऐसे होती है सुंजूस्पोर, तो ये क्वेश्चन ध्यान रखिएगा। अच्छा, यहाँ बाउचेरिया कहता है किस क्लास को बिलोंग करता है, चूंकि क्लास के नेम दिए हैं तो ये जैंथोफाइसी को बिलोंग करता है। किसको करता है, जैंथोफाइसी को, ध्यान रखिएगा। जैंथोफाइसी में ऑयल पाया जाता है, क्या पाया जाता है, स्टोरेज मटेरियल ऑयल पाया जाता है, और ये साइफनस एल्गी है। कभी पूछ दे साइफनस एल्गी में से कौन सा है, तो बाउचेरिया है। सीनोसिटिक कंडीशन दिखाई देती है, यानी केंद्रक ऐसे ही पाए जाते हैं। Origin and evolution of sex in algae is the best displayed by, तो किस में दिखाई देते हैं, तो वो ग्रीन एल्गी में। Non motile spore are produced by, तो हमने आपको बताया था वो कौन से हैं, स्पाइरोगायरा को आंसर करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, थोड़ा सा स्पीड ले लेते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आयोडीन ऑब्टेन फ्रॉम, तो यहाँ देखिए, अ, लेमिनेरिया होता है, लेमिनेरिया क्या है, एक एल्गी है, तो ऑप्शन हम इसका सी करेंगे। The following is use the manufacture of ice cream, ice cream बनाने में हम किसका प्रयोग करते हैं, वो हम प्रयोग करते हैं एल्जिन का। एल्जिन किससे प्राप्त करते हैं, तो एल्जिन हम किससे प्राप्त करते हैं, शैवाल से या एल्गी से प्राप्त करते हैं। क्वेश्चन बना है कई बार कि एल-, एल्जिन किससे प्राप्त है, एल्गी से, और एल्जिन का प्राय प्रयोग हम आइसक्रीम में करते हैं, अगर अगर का प्रयोग हम, अ, मीडियम बनाने में करते हैं, प्रोटीन सब जानते हैं, स्टार्च सब जानते हो। तो आज के लिए इतना ही। एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, the study of algae is known as, तो यहाँ ये आपके लिए होमवर्क है कि आप हमें ये बताएंगे कि study of algae known as, जो एल्गी की स्टडी होती है उसको हम किसके नाम से जानते हैं, यानी वो शाखा जिसमें हम एल्गी का अध्ययन करते हैं, phycology, mycology, oncology, none of these. इसका आंसर आप लोग करेंगे, ये आपके लिए होमवर्क है। इसी के साथ नमस्कार। वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करिएगा और हमारे चैनल का जो टेलीग्राम उसका सब्सक्रिप्शन आप ले लीजिएगा, जिससे आपको पढ़ने में आराम रहे। नमस्कार।